नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल तोमर स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले आईजीटी कंपनी के Interview Process के बारे में। अगर आप एज अ कस्टमर सपोर्ट या फिर travel process executive IGT company में इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो Interview Process क्या रहने वाला है, कितने राउंड्स होंगे, क्या क्या क्वेश्चन आपसे किए जाने हैं, कैसे आंसर करना है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल वाइज बताई गई हैं। तो मेक श्योर अगर आप इंटरव्यू पास करना चाहते हैं या इंटरव्यू के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखें, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आने वाली है। तो आइए आपको अपनी एम एस वर्ड की स्क्रीन पर ले चलता हूँ। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये जो है IGT interview process for customer support और जो ट्रैवल प्रोसेस एग्जीक्यूटिव होता है दोनों के लिए सेम होते हैं। यहाँ पे जो मेन डाउट रहता है कि कितने राउंड्स रहते हैं, वो टोटल राउंड्स रहने वाले हैं आपके यहाँ पे चार। पहला यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि एचआर राउंड है, उसके बाद ग्रुप डिस्कशन है, उसके बाद असाइनमेंट है और उसके बाद ऑप्स है। ये चार राउंड आपके रहने वाले हैं। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एचआर राउंड के बारे में। तो एचआर राउंड में क्या क्या पूछा जाता है ये सारी चीज़ें आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एचआर राउंड के बारे में। एचआर राउंड में क्या होता है कि आपको सबसे पहले अपनी कंपनी प्रोफाइलिंग के बारे में जानना होगा। जैसे कि आप आईजीटी कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो उसके बारे में आपको पहले पढ़ लेना है। आईजीटी कंपनी कब फाउंड की गई थी, मतलब कब स्टार्ट हुई थी, ये काम क्या करती है, क्या क्या प्रोसेस है आईजीटी कंपनी के अंदर। ये थोड़ी बेसिक चीज़ें आपको आईजीटी कंपनी के बारे में पहले से ही जान लेनी है ताकि इंटरव्यू में आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और जो एचआर राउंड में कोई क्वेश्चन किए जाते हैं वो सारे सैंपल क्वेश्चन यहाँ पे ले दिए गए हैं। अगर कोई और भी डाउट है, कोई और भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, आपको पता चलता है कि ये भी पूछा जाता है, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, उसको भी बता दिया जाएगा और अलग से एक वीडियो भी बना दी जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले जो बेसिक क्वेश्चन रहता है ये tell me about yourself, अपने बारे में बताइए, ठीक है। तो इसमें तो आपको अपना इंट्रोडक्शन देना है। अगर आप कहीं भी इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आपको अपना इंट्रोडक्शन देना जरूर आना चाहिए इंग्लिश में, तभी आप इंटरव्यू क्लियर कर पाएंगे। अगर सेकंड क्वेश्चन के बारे में अगर हम बात कर लें तो where do you see yourself in next five years, आप अगले पाँच साल में अपने आप को कहाँ देखते हैं। तो आप इसमें जैसे कि कंपनी के बारे में ही बता सकते हैं कि मैं एक अच्छी पोजीशन पे देखता हूँ, इसी कंपनी में काम करते हुए अपने को एक सीनियर पोजीशन पे देखना चाहता हूँ, एक रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे देखना चाहता हूँ, ठीक है। तो आप ऐसे भी जवाब दे सकते हैं और भी अगर कोई आंसर आपको पता है वो भी कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। और इसमें फिर ये जो क्वेश्चन है आपके सामने यह है your weakness, ठीक है, आपकी कमज़ोरियां क्या हैं, तो ये भी आप बता सकते हैं कि आपकी क्या कमज़ोरी है। फिर इसके बाद आपको बतानी है your strength, ठीक है। तो मैंने ये डिसाइड किया है कि ये, ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इनके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर बताए गए होंगे, जिसकी वजह से आप पास हो पाएंगे, ठीक है। बहुत से इंटरव्यू में होता क्या है कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स तो अच्छी जा रही है, बट क्वेश्चन का गलत आंसर करने की वजह से आप वहाँ पे रिजेक्ट हो जाते हो। तो इन सारे क्वेश्चंस के आंसर भी बताने वाला हूँ, ठीक है। और ये ऐसा नहीं कि आईजीटी के लिए होता है, मोस्टली हर कंपनी में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ठीक है। तो मेक श्योर आप चैनल को अभी जाके सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि जब वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उस वीडियो को देख पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं your weakness के बारे में, your strength, ठीक है। और उसके बाद ये होता है कि आपसे पूछी जाती है कोई स्टोरी टाइप, ठीक है, जैसे कि आपके लास्ट बर्थडे के बारे में पूछ लिया कि how did you celebrate your last birthday, ठीक है। आपके लास्ट टूर के बारे में पूछ लिया कि लास्ट पिकनिक या टूर कहाँ पर गए थे आप, ठीक है। ये बस आपके इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स चेक करने के लिए होता है। ये एचआर राउंड का सारा बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। ये जैसे कि बर्थडे स्टोरी पूछ ली कि लास्ट बर्थडे कैसे सेलिब्रेट किया था, लास्ट टूर कैसा था, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन होता है what is your short term goal, ठीक है, आपका शॉर्ट टर्म गोल क्या है। उसके बाद तो इसका आंसर मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, to get a reputed job, ठीक है, कि शॉर्ट टर्म गोल अभी आपका क्या है, तो to get a reputed job ये आपका शॉर्ट टर्म गोल रहने वाला है। लॉन्ग टर्म गोल, अगर आप कोई और भी आंसर देना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि आपको यहाँ से डिट्टो ही बोलना है, आपको जो अच्छा लगे, आपको सर्च करके जो पता चले, ठीक है, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, बहुत सारी वीडियोज़ हैं और मैं भी इसके लिए अलग से वीडियोज़ बनाऊंगा कि एच आर राउंड में जो सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनके क्या आंसर करने चाहिए जिससे कि आपके रिजेक्शन के चांसेस बिल्कुल जीरो हो जाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म गोल का था, तो यहाँ पे यही है कि to be in any higher position और manager position in any good organisation, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म गोल यही है कि मैं किसी अच्छी कंपनी में किसी अच्छी पोजीशन पे होना चाहता हूँ, ठीक है। और ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, why should we hire you, हमें आपको क्यों हायर करना चाहिए। तो ये भी इस क्वेश्चन के लिए भी आपको तैयार होकर जाना है, अदरवाइज़ आप वहाँ पे फंबल कर देंगे, अटक जाएंगे, तो आपके रिजेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये तो रही कि अगर आप फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस हैं, ये सारा का सारा तो ये दोनों के लिए सेम होने वाला है। बट ये जो नीचे वाला है इफ़ एक्सपीरियंस्ड, ठीक है, तो उनसे ही पूछा जाता है। तो एक तो यह है when did you join and left your last organisation, कि आपने अपनी जो पिछली कंपनी थी कब ज्वाइन की थी और कब छोड़ी थी, वो आपका एक्सपीरियंस काउंट करने का ट्राई करते हैं कि मतलब आखिर इसने कितने साल वहाँ पे काम किया है, कितने टाइम, ठीक है। और फिर वहाँ पे आपसे दूसरा क्वेश्चन जो होता है कंपनी से related, why you left your last organisation, कि आपने अपनी पिछली कंपनी क्यों छोड़ी, ठीक है। उसके बाद जो आता है any challenge which you faced and tackled in your last job, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन, इसके बारे में भी आपको घर से प्रिपेयर होके जाना है। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि पॉसिबिलिटीज़ हैं पूछ सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन एचआर राउंड में पूछे गए हैं, ठीक है, तभी आपको मैं बता रहा हूँ। और इसके बाद है आपका what was your performance score in last company, कि आप जिस लास्ट कंपनी में काम करते थे, ये वाला जो क्वेश्चन है, वहाँ पे आपकी परफॉर्मेंस कैसी थी, ठीक है, कितने में से कितने नंबर आते थे या कितनी परसेंटेज में आपकी परफॉर्मेंस चलती थी, ये चीज़ें वहाँ पे आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। तो मेक श्योर आप इन सब चीज़ों की तैयारी करके ही जाएं इंटरव्यू देने, तभी आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। और सेकंड राउंड के बारे में बात करें, जैसे कि एचआर राउंड हो गया, दूसरा हमने जो यहाँ पे बताया था ग्रुप डिस्कशन, ठीक है, तो ग्रुप डिस्कशन वाले राउंड में तो ये प्रोसेस कैसे होने वाला है, ग्रुप डिस्कशन कैसे होगा, ये आपको समझा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है।
Any topic will be given, कोई भी आपको टॉपिक दे दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है कि जैसे कि ग्रुप होगा, पाँच छः लोग या दस पंद्रह, जितनों का भी इंटरव्यू एक साथ हो रहा होगा, ग्रुप डिस्कशन है, ये कोई डिबेट नहीं होगी कि उसने कुछ बोला तो आप उसके अगेंस्ट बोलना है, मतलब कोई भी एक टॉपिक दिया है, सब एक एक करके अपने अपने व्यूज़ रखेंगे उस टॉपिक के ऊपर, ठीक है, यही होता है। तो आपको कोई भी टॉपिक दिया गया, फिर उसके बाद जो ये तो इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको अपनी तरफ से बता रहा हूँ कि आपको पहले वहाँ पे टाइम लेना है, ठीक है, अपना एक मिनट दो मिनट जो भी लेना है, सोच लो उस टॉपिक के बारे में, ठीक है, तभी बोलना स्टार्ट करना। ये नहीं कि आपने बस टॉपिक सुना और बोलना स्टार्ट कर दिया और बीच में फंबल हुए, अटक गए, तो वहाँ पे आपके जो मार्क्स हैं, स्कोर हैं, वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे और आपके रिजेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे वहाँ पे। तो यही बात है कि टॉपिक दिया गया, थोड़ा सा टाइम लो, एक मिनट दो मिनट तीन मिनट जो भी है, सोच लो उसके बारे में, तभी हाथ खड़ा करना या फिर बोलना कि हाँ मैं बोलना चाहता हूँ इस टॉपिक पे, तभी आपको बोलना चाहिए। आप पहले अपना टाइम ले लो, थोड़ा समझ लो, दिमाग में थोड़ी एक वर्चुअल स्क्रिप्ट तैयार कर लो कि आपको क्या क्या बोलना है, दिमाग में पहले सोच लो, ठीक है। तो आप थोड़ा आसान तरीके से बोल पाओगे, आपको बीच में अटकना नहीं पड़ेगा, फंबल नहीं होगे, ठीक है। और यहाँ पे ये भी मैंने बताया गया कि try to speak as early as possible, try to volunteer. इसमें क्या होता है कि बहुत से लोग क्या होते हैं कि जैसे कि वो वॉलंटियर नहीं करना चाहते हैं, कि वो ये सोचते हैं इस बंदे ने बोल दिया, इस बंदे ने बोल दिया, ठीक है, अब ये बोल दे फिर बोलूँगा, अब ये बोल दे फिर बोलूँगा, और ऐसा क्या होता है कि उसमें एक लिमिटेड टाइम दिया गया होता है और वो टाइम ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो मेक श्योर आपको ज़्यादा नंबर अगर चाहिए तो आपको एज़ अर्ली एज पॉसिबल बोलना है कि या तो पहली बार में ही आप बोल दो, थोड़ा सा सोचने का टाइम दिया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको टॉपिक दिया और वहाँ पे काउंटडाउन चल रहा है, जल्दी बोलो जल्दी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अपना टाइम लो, हाथ खड़ा करो, खुद बोलो, ठीक है, एज़ अर्ली एज पॉसिबल, पहले नंबर, दूसरे, तीसरे, चौथे, जो भी नंबर है, बट जल्दी बोलना है आपको। ऐसा नहीं कि लास्ट में अपना बारी का वेट करना है बोलने का, ठीक है। इसमें क्या होता है कि मोस्टली लोग रिजेक्ट ही हो जाते हैं। और यहाँ पे ये भी है try to speak as long as possible, और यहाँ पे आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा बोलने का ट्राई करना है तभी आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ पाएंगे। ज़्यादा बोलने का मतलब ये है कि आपको किसी टॉपिक के बारे में ये नहीं कि आपने दो तीन लाइन बोल दी और ख़त्म कर दिया, आपको कम से कम तीन चार मिनट या पाँच मिनट जो भी है तो थोड़ा बहुत तो बोलना ही चाहिए उस टॉपिक के ऊपर। और ऐसा नहीं कि सब कुछ उस टॉपिक के रिलेटेड ही होना चाहिए, अगर आपके माइंड में कुछ और है जो कि आप इनडायरेक्टली उस टॉपिक से रिलेट कर सकते हो वो भी बोल सकते हो, ताकि आपकी जो स्पीच है थोड़ी लॉन्ग हो जाए, बट वो ना वर्दी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कुछ भी फालतू की बात जोड़ रहे हो, उससे रिलेटेड होनी चाहिए और आपकी जो स्पीच है थोड़ी लंबी हो जाएगी और आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स भी वो लोग चेक कर पाएंगे कैसी है, आपका थॉट प्रोसेस चेक कर पाएंगे कैसी है। तो यही ग्रुप डिस्कशन का जो मेन टारगेट होता है कि मतलब बंदे की कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी है और उसका थॉट प्रोसेस कैसा है, यही जानना चाहते हैं, ठीक है।
ये जो मैंने लास्ट में आपको बताया भी, don't speak very less words, ठीक है। आपको बिल्कुल ये नहीं कि थोड़े से वर्ड्स बोले okay I am done with this, तो ऐसा कुछ भी नहीं कि थोड़ा सा वर्ड बोले और ख़त्म कर देना। आपको ग्रुप डिस्कशन अच्छे खासे अमाउंट में बोलना है, तीन चार मिनट ले लो, आराम से बोलना है आपको, ठीक है। यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस आपके लिए तैयार किए गए हैं, ठीक है, रिसर्च करने के बाद। तो यहाँ पे आपको टाइम लेना है, एज मोर एज पॉसिबल बोलना है, और जो भी बोलोगे that must be meaningful, उसकी मीनिंग होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी बोलो आप। और स्पीक वन बाय वन, अगर कोई भी बोल रहा है तो उसके बीच में नहीं बोलना है, पहले एक को कंप्लीट करने देना है, उसके बाद ही आपको बोलना स्टार्ट करना है। और जैसे कि मैंने और जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि आपकी थॉट प्रोसेस और कम्युनिकेशन स्किल्स ही चेक की जाएंगी और उसी के बेसिस पे आपका स्कोर यहाँ पे आपको दिया जाना है ग्रुप डिस्कशन राउंड में, ठीक है। और थर्ड जो राउंड था हमारा, जैसे कि हमने बात कर ली, एचआर राउंड के बारे में डिस्कस कर लिया है, ग्रुप डिस्कशन के बारे में डिस्कस कर लिया है। अब ये थर्ड है असाइनमेंट, ठीक है। अब असाइनमेंट के बारे में देखो क्या होता है कि उसके लिए अलग से रजिस्टर करना पड़ता है, लिंक आता है, आईडी पासवर्ड आते हैं, फिर जाके उसका टेस्ट दो, तो ठीक है। असाइनमेंट के बारे में अगर अलग से वीडियो चाहते हैं तो असाइनमेंट के लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा, ताकि उस असाइनमेंट को आप समझ पाओ किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, क्या पैटर्न आता है असाइनमेंट का और कैसे आपको आंसर करना है, ताकि आप आईजीटी के इंटरव्यू को बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से क्लियर कर सकें। उससे पहले आपको क्या करना है कि अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जब वो वीडियो आएगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उस वीडियो को भी देख पाएंगे। तो आइए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं। तो असाइनमेंट के बारे में तो मैं अलग से वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। ये असाइनमेंट आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, लिसनिंग, स्पीकिंग यही चेक करने के लिए होता है, ठीक है, जैसे एमकैट वगैरह होता है। बट एग्जैक्ट पैटर्न के बारे में जानना चाहते हो तो उसके लिए अभी जाके चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, तभी आपको पता चल पाएगा। इसके लिए अलग से वीडियो बनाई जाएगी क्योंकि अदरवाइज ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाती है, ठीक है। अब जो फोर्थ राउंड हमारा रहता है ऑप्स राउंड, ठीक है। तो ये क्या होता है कि मोस्टली ना ये एचआर राउंड के तरह ही होता है, और थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो हम आके यहाँ पे समझ लेते हैं, आपको बता देता हूँ मैं, ठीक है। तो ये तो हमारा ऑप्स राउंड है। इसमें सबसे पहला वही होता है tell me about yourself, अपने बारे में बताओ, ठीक है। आपको अपने बारे में सारी चीज़ें, जैसे tell me about yourself, इस चीज़ के बारे में तो ये तो कहीं भी अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं ना, ये पहली चीज़ है tell me about yourself. इसके बारे में तो प्रैक्टिस हंड्रेड परसेंट करके जानी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आप इसे स्किप कर दो कि क्या पता ना पूछें, छोड़ो इसकी क्या तैयारी करनी। ये तो पहला मतलब स्टार्टिंग ही होता है इंटरव्यू का, tell me about yourself, ठीक है। तो इसकी तो प्रैक्टिस होनी चाहिए और जितनी अच्छी तरीके से करोगे उतने ही ज़्यादा चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं आपके सिलेक्शन के, ठीक है। और यहाँ पे जो क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, why should be hire you, why you left your last organisation, ठीक है। ऑलमोस्ट एचआर राउंड जैसा ही रहता है, ठीक है। बट इसमें क्या होता है कि और भी चीज़ें आपको बताई जाती हैं, जैसे कि आपकी सैलरी के बारे में, कि आपकी सैलरी इतनी रहने वाली है, आपकी शिफ्ट ये रहने वाली है, वर्क लोकेशन आपकी ये रहने वाली है, ठीक है। Are you okay with this, क्या आप ओके हैं इन सब चीज़ों के साथ, तो आपको वहाँ पे हाँ ही करना है, ठीक है, तभी आप सेलेक्ट होने वाले हैं।
और फिर आपको थोड़ा सा डराया भी जाता है कि जो ट्रेनिंग पीरियड होगा, जो भी तीन महीने छः महीने या एक महीने जो भी है, leaves are not allowed in these first three और सिक्स मंथ्स में, ठीक है। तो वहाँ पे भी आपको ओके ही बोलना है कि मेरे को अभी कोई भी लीव नहीं चाहिए, ठीक है, मैं मतलब परफेक्ट हूँ, ओके हूँ इसके साथ, मुझे कोई लीव नहीं चाहिए, ठीक है। और फिर वो आपसे बोलेंगे कि कभी कभी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि आपको ओटी भी करना पड़ेगा, बिजनेस रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है, तो आपको वहाँ पे भी ओके कर देना है कि हाँ मैं ओटी करने के लिए भी रेडी हूँ। वो बोलेंगे शिफ्ट रोटेशनल लगेगी आपकी, क्या कर लोगे? हाँ सर कर लूँगा, और उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो यही है कि लीव्स आर नॉट अलाउड, ये बस आपको डराया जाता है। अगर कोई भी मेडिकल कंडीशन होती है, आपको कोई बुखार हो गया या कोई भी मतलब कोई भी छोटी मोटी इंजरी हो गया, कुछ भी हो जाता है, तो आपको लीव्स आराम से मिल जाती हैं। बट अगर आप इंटरव्यू में ही कह देते हो कि नहीं नहीं सर मेरे को तो लीव चाहिए पहले तीन महीने में छः महीने में, तो वहाँ पे आपको तुरंत ही रिजेक्ट कर दिया जाता है। बट एक बार जब सारा प्रोसेस हो जाता है, आप कंपनी में काम करने लग जाते हैं, तो कंपनी खुद ही मतलब क्या कहते हैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लेती है। कॉम्प्रोमाइज़ क्या कहना कि मतलब कंपनी एडजस्ट कर लेती है, आपको निकालेगी बिल्कुल भी नहीं कि आपने लीव ली है तो आपको निकाल दिया, आपको मना किया गया था, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बट अगर आप इंटरव्यू में कहते हो कि हाँ मैं लीव लेने वाला हूँ, तो आपको वहाँ पे ज़रूर रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो मैंने इसके बारे में चारों के चारों राउंड के बारे में डिस्कस कर लिया है। एक असेसमेंट जो रह गया है उसके लिए अलग से वीडियो बनाई जाएगी, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको भी कोई दोस्त आईजीटी कंपनी में as a customer support, travel process executive काम करना चाहता है तो उसको ये वीडियो जरूर शेयर करें, ताकि वो Interview Process के बारे में सारी चीज़ें डिटेल वाइज जान पाए, क्या क्या क्वेश्चन किए जाते हैं, कैसे आंसर करना है। और अगर आप नई जॉब्स की वैकेंसीज़ के बारे में जानना चाहते हैं, किसी कंपनी के Interview Process के बारे में जानना चाहते हैं, कंपनी के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा लें, क्योंकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती हैं। तो इस वीडियो में तो इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।